नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। friends, इस video में भारत की प्रमुख नदियों के उद्गम स्थल से रिलेटेड टॉप 30 एमसीक्यू क्वेश्चन इस video में कवर करेंगे। पहले मैं आपको फुल्ली डिटेल से 30 प्लस क्वेश्चन में बता दूंगा, फिर जो है 20 क्वेश्चंस की जो है क्विज लगवा दूंगा, तो आपको एक ही video में सारे क्वेश्चन जो है उद्गम स्थल से रिलेटेड सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको जरूर एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इस video को आप लोग बिना स्किप के पूरा देखें और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो video के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। पहले मैं आपको जो है फुल्ली डिटेल से थर्टी क्वेश्चन बताऊंगा, फिर जो है ट्वेंटी क्वेश्चंस की जो है क्विज लगवाऊंगा। तो आपको लास्ट में ट्वेंटी क्वेश्चन में से कितना आप लोगों ने स्कोर किया है ट्वेंटी में से आपको जरूर बताना है। चलिए video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है ये है मानसरोवर झील, जो कि तिब्बत में पड़ता है। तो मानसरोवर झील तिब्बत से इसका उद्गम स्थल है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील तिब्बत से। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो भारत की सबसे बड़ी नदी गंगा नदी का उद्गम स्थल जो है गंगोत्री ग्लेशियर, जो कि उत्तराखंड राज्य में पड़ता है। तो गंगोत्री ग्लेशियर जो है उत्तराखंड राज्य में जो है पड़ता है, जहां से गंगा नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, यमुना नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो यमुना नदी का उद्गम स्थल जो है यमुनोत्री ग्लेशियर, जो कि उत्तराखंड राज्य में पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल जो है ये मानसरोवर झील, जो कि तिब्बत से है। तो ये आप याद रखें, मानसरोवर झील जो कि तिब्बत में पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, झेलम नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो झेलम नदी का उद्गम स्थल जो है ये है शेषनाग झील, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में पड़ता है। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, रावी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो रावी नदी का उद्गम स्थल जो है ये है रोहतांग दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, चेनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो चेनाब नदी का उद्गम स्थल जो है बारालाचा दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। तो इसको आप याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, रामगंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो रामगंगा नदी का उद्गम स्थल जो है ये है कुमायूं और जो है तथा गढ़वाल से है, जो कि उत्तराखंड राज्य में पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, ब्यास नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो ब्यास नदी का उद्गम स्थल जो है ये रोहतांग दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में पड़ता है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थल जो है त्र्यंबकेश्वर नासिक महाराष्ट्र से गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो कृष्णा जो रिवर है इसका उद्गम स्थल जो है ये महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कोसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो कोसी नदी का उद्गम स्थल जो है सप्तकोशी नेपाल से इसका उद्गम स्थल है कोसी नदी का, तो इसको आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल जो है अमरकंटक की पहाड़ियों से है, जो कि मध्य प्रदेश में जो है अमरकंटक की पहाड़ियाँ हैं, वहाँ से इसका उद्गम स्थल है नर्मदा नदी का, जो कि मध्य प्रदेश में है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो ताप्ती नदी का उद्गम स्थल जो है ये मुल्ताई जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है, तो यहाँ से इसका उद्गम स्थल है ताप्ती नदी का मुल्ताई मध्य प्रदेश से। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, गंडक नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो गंडक जो गंडक नदी है इसका उद्गम स्थल जो है नेपाल से है, तो इसको आप याद रखें। फ्रेंड्स, अगर आपको video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो सोन जो रिवर है इसका उद्गम स्थल जो है अमरकंटक की पहाड़ियों से है, जो कि मध्य प्रदेश में पड़ती हैं अमरकंटक की पहाड़ियाँ, वहाँ से सोन नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है, महानदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो महानदी जो नदी है इसका उद्गम स्थल जो है ये सेहवा जो कि रायपुर में है, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य में पड़ता है, तो ये आप याद रखें। छत्तीसगढ़ के जो है रायपुर जिले के सेहबा में पड़ता है महानदी का उद्गम स्थल, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन जो है, कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो कावेरी रिवर का जो उद्गम स्थल है ये है ब्रह्मगिरी पहाड़ियों, जो कि कर्नाटक में ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ हैं स्थित, तो ये आप याद रखें। तो कावेरी नदी का उद्गम स्थल जो है ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ, जो कि कर्नाटक राज्य में पड़ती हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है, चंबल नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो चंबल नदी का उद्गम उद्गम स्थल जो है ये जानापात पर्वत जो कि इंदौर मध्य प्रदेश में है, तो ये आप याद रखें। चंबल नदी का उद्गम स्थल जो है जानापात पर्वत जो कि इंदौर मध्य प्रदेश में है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, लूना नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो लूना नदी का उद्गम स्थल जो है ये नांग पहाड़ियों से है, जो कि अजमेर राजस्थान में पड़ती हैं। तो नांग पहाड़ियाँ जो हैं ये राजस्थान के अजमेर में पड़ती हैं, जहाँ से लूना नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो है, साबरमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो साबरमती नदी का उद्गम स्थल जो है ये है धेबार झील या जयसमंद झील, जो कि उदयपुर में है, जो कि राजस्थान में पड़ता है। तो राजस्थान के उदयपुर के जो है जयसमंद झील से साबरमती नदी का उद्गम स्थल है, तो इसको आप याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है, सतलज नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो सतलज नदी का उद्गम स्थल जो है मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से है, जो कि तिब्बत में पड़ता है। जो है सतलज नदी का उद्गम स्थल जो है मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से है, जो कि तिब्बत में है, तो इसको आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, दामोदर नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो दामोदर नदी का उद्गम स्थल जो है छोटा नागपुर पठार, जो कि झारखंड में पड़ता है। तो झारखंड के छोटा नागपुर पठार से है दामोदर नदी का उद्गम स्थल, तो इसको आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, घाघरा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो घाघरा नदी का उद्गम स्थल जो है ये मापचा चुंगो, जो कि नेपाल में पड़ता है। यहाँ से घाघरा नदी का उद्गम स्थल है मापचा चुंगो से है, जो कि नेपाल में है। घाघरा नदी का उद्गम स्थल जो है नेपाल से है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है, नील नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो नील नदी का उद्गम स्थल जो है ये है विक्टोरिया झील से, जो कि अफ्रीका में पड़ती है। तो विक्टोरिया झील से उद्गम स्थल है नील नदी का, जो कि अफ्रीका में पड़ती है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, यांगसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो यांगसी नदी का उद्गम स्थल जो है ये तिब्बत के पठार से है, जो कि तिब्बत में है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, अमेजन नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो अमेजन नदी का उद्गम स्थल जो है ये लेगो विल फेरी, जो कि अमेरिका में पड़ता है। तो लेगो विल फेरी जो कि अमेरिका में पड़ता है, तो वहीं से अमेजन झील जो है नदी का उद्गम स्थल है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट जो है, डेन्यूब नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो डेन्यूब रिवर का उद्गम स्थल जो है ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत, जो कि जर्मनी में है। तो ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत जो है जो कि जर्मनी में है, वहाँ से है डेन्यूब नदी का उद्गम स्थल, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो है, होंगहो नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो होंगहो नदी का उद्गम स्थल जो है कयुनलुन पर्वत, जो कि चाइना में है। तो चाइना के कयुनलुन पर्वत से होंगहो नदी का उद्गम स्थल है, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है, वोल्गा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो वोल्गा रिवर का उद्गम स्थल जो है ये वल्डाई पर्वत, जो कि रशिया में है। आपको मैंने जो है थर्टी क्वेश्चन जो है फुल्ली डिटेल से मैंने आपको बता दिए हैं। अब आपको जो थर्टी क्वेश्चन मैंने बताए हैं उन्हीं में से जो है ट्वेंटी क्वेश्चंस की जो है आपको क्विज लगानी है। तो आपको ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने ट्वेंटी में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए क्विज को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मानसरोवर झील तिब्बत से। सिंधु नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील तिब्बत से है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल जो है ये मानसरोवर झील तिब्बत से।
अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, गंगा नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो गंगा नदी का उद्गम स्थल गंगोत्री ग्लेशियर मैं आपको बता चुका हूँ, जो कि उत्तराखंड राज्य में है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर जो है, यमुना नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो यमुनोत्री ग्लेशियर, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यमुनोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड राज्य में पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, झेलम नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो झेलम नदी का उद्गम स्थल जो है शेषनाग झील, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, तो झेलम नदी का उद्गम स्थल शेषनाग झील से है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है, और जम्मू एंड कश्मीर जो है एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, रावी नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो रावी नदी का उद्गम स्थल जो है ये कहाँ से है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा रोहतांग दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, चिनाब नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो चिनाब नदी का उद्गम स्थल जो है ये है कहाँ से? तो बारालाचा दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, बारालाचा दर्रा से है चिनाब नदी का उद्गम स्थल, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, रामगंगा नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो रामगंगा नदी का उद्गम स्थल जो है ये कहाँ से है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कुमाऊं तथा गढ़वाल, जो कि उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, ब्यास नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो ब्यास नदी का उद्गम स्थल जो है आप लोग पहले सोच लीजिए, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा रोहतांग दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा त्र्यंबकेश्वर, नासिक, महाराष्ट्र से गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थल जो है महाबलेश्वर, जो कि महाराष्ट्र से है, तो ये आप याद रखिए, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल जो है महाबलेश्वर से है, जो कि महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कोसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो कोसी नदी का उद्गम स्थल जो है किस स्थान से है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कहाँ? तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सप्तकोशी नेपाल से कोसी नदी का उद्गम स्थल है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल जो है आप लोग पहले सोच लीजिए, तो अमरकंटक की पहाड़ियाँ जो कि मध्य प्रदेश में हैं, तो अमरकंटक की पहाड़ियों से जो है नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो ताप्ती नदी का उद्गम स्थल जो है ये है मुल्ताई, मध्य प्रदेश से। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, सोन नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो सोन नदी का उद्गम स्थल जो है ये है अमरकंटक की पहाड़ियों से, जो कि मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं अमरकंटक की पहाड़ियाँ, और अमरकंटक की पहाड़ियों से ही सोन नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, महानदी नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो महानदी का उद्गम स्थल जो है ये कहाँ से है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सिहावा, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। सिहावा जो कि छत्तीसगढ़ के रायपुर में स्थित है, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कावेरी नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो कावेरी नदी का उद्गम स्थल जो है ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ, जो कि कर्नाटक राज्य में स्थित हैं। तो ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से जो है कावेरी नदी का उद्गम स्थल है। अगला जो क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एटीन, सतलज नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो सतलज नदी का उद्गम स्थल जो है ये मानसरोवर झील जो कि तिब्बत में स्थित है, इसके निकट राक्षस ताल से, राक्षस ताल से इसका जो है उद्गम स्थल है सतलज नदी का, जो कि मानसरोवर झील तिब्बत के निकट है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है, दामोदर नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो दामोदर नदी का उद्गम स्थल जो है ये है छोटा नागपुर पठार से, जो कि झारखंड राज्य में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इस वीडियो का लास्ट जो है, नील नदी का उद्गम स्थल किस स्थान से है? तो नील नदी का उद्गम स्थल जो है ये विक्टोरिया झील जो कि अफ्रीका में है, यहाँ से जो है नील नदी का उद्गम स्थल है विक्टोरिया झील से। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने जो है ट्वेंटी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप लोग फीडबैक जरूर दिया करिए, वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पर पहले आप विजिट करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।